हेलो फ्रेंड्स केसे हैं आप लोग अगर आपको इंस्टाग्राम स्टोरीज पोस्ट करना पसंद है और आप दूसरों से थोड़ा डिफरेंट और इंटरेस्टिंग स्टोरीज क्रियेट करना चाहते हो that this video is for you क्योंकि आज मैं आपको 5 different apps के बारे में बताऊंगा जिनके help से आप next level इंस्टाग्राम स्टोरीज क्रियेट कर पाऊगे अगर आपको कुछ minimal ट्राइ करना है simple minimal स्टोरीज क्रियेट करना पसंद है तो आप ट्राइ करो मोश्टोरी वैसे तो यह बहुत सारी different categories के साथ आता है जिसमें both paid and free templates दे गई है बट इसमें जो minimal category है इसमें एक बहुत ही अच्छी collection देखने को मिलता है free templates का आप देख सकते हो beautiful animation और text के साथ कितनी सारी templates आपको बस आपकी पॉसंद की एक template select करना है देन पिक्चर एट करना है और साथ में text को edit करना है यहां पर आप frame color text style music और animation duration भी customize कर सकते हो मोजो इसमें भी बहुत सारी different categories है like fashion, minimal photography, music, great, gold, rounded और ऐसे बहुत सारी categories इसके अंदर दे गई है जिसमें बहुत free and paid templates देखने को मिल जाती हैं जिने आप try कर सकते हो सभी categories में कुछ free templates भी हैं जिने यूज करके आप कुछ बहुत ही अच्छी Instagram storage create कर पाऊगे और इस app के अंदर text, gif और stickers add करने का option भी देखने को मिल जाता है जो के बहुत ही अच्छी बात है थोड़ा फैर story maker अगर आपको static storage create करना है तो आप इस app को try कर सकते हो last app जो था उसमें सभी category से free templates को find करना पड़ता था बट यहां पर आपको एक अलग से category देखने को मिल जाता है free templates का जिससे आपको free template find करने में easy होगी यहां पर बहुत सारे free templates दी गई है जिने आप try कर सकते हो और हाँ इसमें भी आप text और stickers add कर सकते हो और आप चाहें तो gallery से picture select करके उसे add sticker भी add कर पाओगे फोर टैप है motion leaf यह तोड़ा different है इसके अंदर आप किसी भी picture को animate कर पाओगे जैसे कि यहां पर यह जो normal picture है यहां पर आप waterfall को animate कर सकते हो पहले आपको water animation की path को जो है draw करना है इस तरह से देन anchor और जो part freeze रहेगा उसे आपको इस तरह से mark करना है देन कुछ step का एक animation देखने को मिलेगा जो की बहुत ही cool लगता है यहां पर आप animation speed और loop भी customize कर सकते हो यहां पर sky को replace करने का option भी देखने को मिल जाता है बट यहां पर जो free version है इसमें बस दो sky design दी गई है देन effect, overlay, elements, etc भी यहां पर आप add कर पाऊगे साथ में camera motion भी आप यहां पर add कर सकते हो जो की और भी interesting बना देता है इस story को तो अगर आप insta storage में कुछ different try करना चाहते हो तो इस app को आप try कर सकते हो अगर आप थोड़ा time spend करके professional storage create करना चाहते हो तो आप try करो canva best है हाँ इसमें बहुत सारे free templates है बट अगर आप खुद से अपनी creativity से कुछ करना चाहते होना तो यह app best है यहाँ बहुत सारे advanced tools दी गई है जिनके मुदद से आप बहुत ही amazing storage create कर पाऊगे और हाँ यह आपकी creativity के उपड डिफेंट करता है बहुत इतना है नहीं आप इसके अंदर facebook storage, facebook post, instagram post, whatsapp storage, youtube thumbnails, invitation card और भी एसी बहुत सारी चीज़े create कर पाऊगे और मेरे चैनल की जो thumbnails है वो भी मैं इसी एप सी create करता हूँ तो friends यह दे कुछ एसे 5 apps जिने आप try करके कुछ एसे instagram storage create कर सकते हो जो की आपकी followers को definitely पसंद आ सकता है I hope कि आप कोई वीडियो पसंद आया होगा और अचलो तो वीडियो को like करो, share करो और एसा ही और interesting वीडियोच के लिए channel को subscribe करो और bell icon को press करना बिल्गूल भी मत बुलना Thank you for watching this video and keep smiling, this is John Suman signing out